नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, राधे राधे, जय हिंद। स्वागत है आप सबका Mahendras के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। मैं चांदनी Mahendras तहे दिल से आप सबका स्वागत करती हूँ। तो बज चुके हैं सुबह के कितने, साढ़े छः बज चुके हैं। तो बिल्कुल जो है हम अपने current affairs एनालिसिस और बहुत सारे क्वेश्चंस के साथ रेडी हो चुके हैं। अगर हम बात करें तो ये पूरा का पूरा वीक जो रहा है ये फेस्टिव वीक रहा है, बढ़िया से आप सब जो है एंजॉय कर रहे होगे और जो है खुशी खुशी पढ़ाई भी कर रहे होगे साथ साथ। अगर मैं बात करूँ तो ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर को जो है हमने क्वेश्चंस डिस्कस किए थे। इसके अलावा ट्वेंटी सिक्स दिसंबर की बात करें तो ट्वेंटी सिक्स दिसंबर को क्या किया था, दिसंबर का जो पार्ट वन था उसके current affairs हमने डिस्कस कर लिए थे। दिसंबर का पार्ट वन मतलब फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर तक अप्रॉक्सीमेटली current affairs हमने हाफ दिसंबर के कंप्लीट किए थे, उसके एमसीक्यूज उसके क्वेश्चंस किए थे। भाई सत्ताईस दिसंबर को तो छह बजे से क्लास हुई थी, किसकी, एनटीपीसी के जो है वो क्वेश्चंस किए थे, उसके current affairs किए थे। और आज है अट्ठाईस दिसंबर, तो बहुत सारी न्यूज़ जो जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है वो छूट गई है, उसे डिस्कस करने के अलावा क्या करेंगे आज क्वेश्चंस करेंगे। और जो है फटाफट जितने भी कैंडिडेट्स एस्पायरेंट्स जुड़े हुए हैं सेशन को क्या कर देना है भाई, शेयर कर देना है आप जहां पर भी कनेक्टेड है। और बिल्कुल हमारे आज के हैशटैग से शुरुआत करते हैं जो क्या है, कौन सा, आई कैन आई विल. तो जितने भी कैंडिडेट जुड़े हुए हैं भाई जल्दी से जो है सेशन को क्या कर देना, शेयर कर देना। मैं देख पा रही हूँ कि बहुत सारे कैंडिडेट जो जुड़ते जा रहे हैं। Very good morning to all of you. और बढ़िया से जो है अपने वीक की शुरुआत करनी है, तो नए वीक की शुरुआत हो रही है, मंडे की शुरुआत हो रही है। अपने इस पूरे वीक को जो है क्या बनाना है, बिल्कुल प्रोडक्टिव बनाना है और खूब सारे टारगेट सेट करके अपने टारगेट्स को अचीव करना है। भाई बहुत सारे लोगों के जो है आज से एग्जामिनेशन स्टार्ट हो रहे हैं, किसके, Railway के एग्जामिनेशन जो है वो हो रहे हैं। इसके अलावा चार जनवरी, पाँच जनवरी, छः जनवरी को और उसके अलावा सैटरडे संडे को भी आईबीपीएस के एग्जामिनेशन है, SBI के एग्जामिनेशन है। तो ऑल द वेरी बेस्ट जो है पूरे के पूरे महिंद्रा परिवार की तरफ से बेस्ट विशेज हैं। आप जो है बढ़िया से पेपर देकर आना, बिल्कुल टेंशन फ्री होकर, माइंड फ्री होकर देकर आना। और एक बात ध्यान रखना कि आप जो है जितनी मेहनत आपने की है वो वहाँ पे क्या करनी है, आपको यूटिलाइज करनी है। तो बिल्कुल टेंशन फ्री रहना, ठीक है। भगवान जो है सब पर अपनी कृपा बरसाएंगे, अपने और अपने माता पिता जो है उनका जो है क्या रखना है, ख्याल रखना है। और जो है उनके बारे में सोचना है कि उन्होंने कितने सपने देखे हैं हमारे लिए, कितने सपने संजोए हैं और उन्हीं सपनों को हमें क्या करना है, बिल्कुल पूरा करना है। तो शुरुआत करते हैं yes you can you will, I can I will के साथ जो है शुरुआत करते हैं। और पहले जो है बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट डे की। तो हमारी लिस्ट के अकॉर्डिंग देख लेते हैं कि कोई इंपॉर्टेंट डे है कि नहीं। तो बिल्कुल जो है हमारी लिस्ट के अकॉर्डिंग अभी कोई इंपॉर्टेंट डे नहीं है। अगर कोई इंपॉर्टेंट डे रहेगा तो लिस्ट को क्या कर दिया जाएगा, अपडेट कर दिया जाएगा। लेकिन उससे पहले 25 दिसंबर को जो है सुशासन दिवस मनाया गया था, गुड गवर्नेंस डे मनाया गया था अटल बिहारी वाजपेयी जी की बर्थ एनिवर्सरी के उपलक्ष्य में। इसके अलावा पंडित मदन मोहन मालवीय जी की भी क्या थी, बर्थ एनिवर्सरी थी। तो सुशासन दिवस, गुड गवर्नेंस डे सेलिब्रेट किया जाता है क्रिसमस डे के साथ 25 दिसंबर को। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो current affairs एनालिसिस से शुरुआत करते हैं। जो जो इन दिनों इंपॉर्टेंट न्यूज बनी रही उसके बारे में थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। पहला, Cabinet approves 100% FDI and 20-year license in DTH broadcasting services sector. ठीक है, DTH broadcasting services sector के बारे में बात की जा रही है। कैबिनेट ने DTH मतलब डायरेक्ट टू होम प्रसारण सेवा में 100% FDI और 20 वर्षीय लाइसेंस को मंजूरी दे दी है। तो FDI क्या होता है भाई? फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट होता है, प्रत्यक्ष विदेशी निवेश होता है। और अब जो है DTH में फॉरेनर्स आकर 100% तक क्या कर सकते हैं, निवेश कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं इस न्यूज के बारे में और क्या इंपॉर्टेंट रहा उसे देख लेते हैं। एफडीआई जो है डीटीएच ब्रॉडकास्टिंग सर्विसेज सेक्टर में डायरेक्ट टू होम में कितनी कर दी गई है, 100%, जो अभी तक कितने परसेंट हुआ करती थी, 49% हुआ करती थी। अभी तक विदेशी आकर सिर्फ और सिर्फ 49% ही डायरेक्ट टू होम सर्विसेज में क्या कर पाता था, इन्वेस्टमेंट कर पाता था। ठीक, इसके अलावा डीटीएच सर्विसेज जो चला रहे हैं ऐसी कंपनीज जो है उन्हें लाइसेंस प्रोवाइड किया जाएगा कितने सालों के लिए, 20 सालों के लिए। अभी कितने समय तक के लिए उनको लाइसेंस दिया जाता था एक बार में, तो 10 साल के लिए जो है उन्हें at the moment licence provide किया जाता था। ठीक है, तो ये जो है रिन्यूअल प्रोविजन भी रहेगा, आफ्टर एवरी 10 ईयर्स का रिन्यूअल प्रोविजन रहेगा। अगर जो है बात करें तो लाइसेंस फी को भी क्या किया गया है, रिवाइज्ड किया गया है। लाइसेंस फी को भी क्या किया गया है, रिवाइज्ड किया गया है। जो पहले <clears throat> जो पहले हुआ करती थी कितनी, ठीक है, 10% ग्रॉस रेवेन्यू हुआ करती थी, अब उसे कितना कर दिया गया है, 8% ऑफ एडजस्टेड ग्रॉस रेवेन्यू कर दिया गया है, जो कैलकुलेट किया जाएगा जीएसटी को क्या करके, डिडक्ट करके, जो कैलकुलेट किया जाएगा जीएसटी को क्या करके, डिडक्ट करके जो है जो कैलकुलेट किया जाएगा। ठीक है, ये जो लाइसेंस फी है ये कलेक्ट की जाएगी क्वार्टरली बेसिस पर। पहले क्या होता था, एनुअल बेसिस पर, सालाना बेसिस पर जो है फीस ली जाती थी। अब क्या कर दिया गया है, इसे क्वार्टरली बेसिस पर कर दिया गया है। नेक्स्ट बात कर रहे हैं अगली न्यूज की तरफ। India's largest hockey stadium to be set up in Rourkela in Odisha. Bharat का जो है सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम ओडिशा के राउरकेला में स्थापित किया जाएगा, इसकी घोषणा कर दी है ओडिशा सरकार ने। तो इंडिया का जो लार्जेस्ट हॉकी स्टेडियम अब रहेगा वो कहाँ पर रहेगा भाई, ओडिशा के राउरकेला में रहेगा। तो बहुत सारे लोग हमारे साथ ओडिशा से जुड़े हुए होंगे, तो भाई बहुत बहुत बधाइयाँ आप लोगों को कि अब आप सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम देख पाओगे राउरकेला ओडिशा में। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं <clears throat> तो ये न्यू वर्ल्ड क्लास का जो हॉकी स्टेडियम है ये राउरकेला सिटी ओडिशा में जो लोकेटेड है वहां पर क्या किया जाएगा, सेटअप किया जाएगा। अनाउंसमेंट किया है ओडिशा के चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक जी ने। जो स्टेडियम है वो कंस्ट्रक्ट किया जाएगा कहां पर, तो Biju Patnaik university of technological campus जो राउरकेला में लोकेटेड है वहां पर इस स्टेडियम को सेटअप किया जाएगा। ठीक है, अब जब ऑपरेशनल हो जाएगा, स्टार्ट हो जाएगा, तो राउरकेला क्रिकेट स्टेडियम जो है बिगेस्ट हॉकी स्टेडियम बन जाएगा कहाँ का, इंडिया का, जिसमें 20,000 लोगों की बैठने की कैपेसिटी रहेगी और 15 एकड़ की भूमि पर यह फैला हुआ रहेगा।
ठीक है, जो स्टेडियम है वो बेंचमार्क रहेगा अदर हॉकी स्टेडियम जो वर्ल्ड पर है, तो वर्ल्ड क्लास स्टेडियम जो है क्या किया जाएगा, मनाया जाएगा। ओडिशा जो है वो होस्ट करने वाला है international hockey federation men's hockey world cup दूसरी बार लगातार, कब? 2034 में, 2034 में दो वेन्यूज पर, कहाँ कहाँ पर होने वाले हैं? भुवनेश्वर और राउरकेला में। तो उसी को देखते हुए जो है सबसे बड़ा world class hockey stadium develop किया जा रहा है कहाँ पर? राउरकेला सिटी में। कहाँ पर लोकेटेड है भाई? ओडिशा में। नेक्स्ट न्यूज की तरफ बढ़ रहे हैं। <clears throat> NITI Aayog launches made in India cloud storage services Digi Box. NITI Aayog ने made in India cloud storage services Digi Box जो है उसे क्या किया है, लॉन्च किया है। तो आप देख सकते हो कि ये क्लाउड स्टोरेज सर्विसेज है। हम अभी तक देखते थे कि बहुत सारी कंपनीज के क्लाउड सिस्टम्स होते हैं जहां पर पूरा डेटा इकट्ठा होता है। अब नीति आयोग ने जो है मेड इन इंडिया मतलब इंडिया के अंदर ही बना। अभी तक क्या होता था, हम जो है अलग-अलग बहुत सारी जो है फॉरेन कंपनीज के क्लाउड सिस्टम को इस्तेमाल करते थे जहां पर डेटा स्टोर होता था। अब नीति आयोग ने जो है खुद ही का made in India cloud storage service बना ली है जिसका नाम क्या है, डिजी बॉक्स है। तो पूरा डेटा जो है इसी क्लाउड में क्या किया जाएगा, स्टोर किया जाएगा। अगर मैं बात करूं इस न्यूज़ के बारे में तो इंडिजीनियसली डेवलप्ड ये इंडिया का सबसे पहला डिजिटल असेट मैनेजमेंट और स्टोरेज प्लेटफॉर्म रहेगा जिसका नाम रहेगा क्या, डिजी बॉक्स। ये जो है घोषणा की गई है, लॉन्चिंग की गई है, नीति आयोग के सीईओ अमिताभ कांत जी ने इसकी क्या की है, लॉन्चिंग की है। आत्मनिर्भर भारत को आगे बढ़ाते हुए बिल्कुल ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पहल है क्योंकि हमारा खुद का कोई ओन क्लाउड स्टोरेज प्लेटफॉर्म नहीं था, तो नीति आयोग ने अपना जो है डिजी बॉक्स नाम का जो है एक क्लाउड स्टोरेज प्लेटफॉर्म बना लिया है। ये जो क्लाउड स्टोरेज और फाइल शेयरिंग सर्विसेज रहेगी, ठीक है, ये आपके डेस्कटॉप पर, आईओएस पर, एंड्रॉयड यूजर्स पर, ठीक है, यूजर्स और बिजनेसेस सबके लिए जो है ये सिस्टम रहेगा। जैसे अभी तक हम क्या करते हैं, अलग-अलग कंपनीज के, गूगल के या फिर आईओएस के क्लाउड सिस्टम को यूज़ करते हैं। अब डिजी बॉक्स नाम का भी क्लाउड सर्विस हमें देखने को मिलेगी, ठीक है ना। यहाँ पर जो है 20 जीबी तक क्लाउड स्टोरेज आपको फ्री मिलेगा, क्लाउड स्टोरेज स्पेस फ्री मिलेगी। सभी में ऐसा होता है कि कुछ, अ, जो है डेटा हमें जो है फ्री में हम स्टोर कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको 100 जीबी की स्पेस चाहिए पर मंथ तो आपको जो है सिर्फ और सिर्फ कितने रुपए खर्च करने पड़ेंगे, 30 रुपए जो है वो खर्च करने पड़ेंगे। तो ये एक इंपॉर्टेंट जो है वो न्यूज़ रहेगी और ये जो है आत्मनिर्भर भारत की अगर हम बात करें तो बहुत ही अच्छी पहल है ये। नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ बढ़ रहे हैं। नेक्स्ट न्यूज़ आ रही है स्क्रीन पर। <clears throat> RBI cancels the license of Subhadra Local Area Bank Maharashtra. RBI ने सुभद्र लोकल एरिया बैंक जो महाराष्ट्र में लोकेटेड है उसके लाइसेंस को क्या कर दिया है, कैंसिल कर दिया है। तो आरबीआई के नियमों का पालन नहीं किया जा रहा था, जिस वजह से जो है Subhadra local area bank Maharashtra का उसके लाइसेंस को रद्द किया गया है। हाल ही में आरबीआई ने करड़ सहकारी बैंक जो महाराष्ट्र का ही था उसके लाइसेंस को भी क्या कर दिया था, याद होगा तो बिल्कुल कैंसिल कर दिया था।
अगर मैं बात करूं इस न्यूज़ के बारे में तो आरबीआई ने जो लाइसेंस कैंसिल किया है सुभद्र लोकल एरिया बैंक का, ये ध्यान रखना कहाँ पर लोकेटेड है, कोल्हापुर महाराष्ट्र में लोकेटेड है। ठीक है, 24 दिसंबर से जो है ये अपने बैंकिंग बिजनेस को कंटिन्यू नहीं कर पाएगा, ये कह दिया गया था। रिजर्व बैंक ने कैंसिल किया है क्योंकि इसने जो है ब्रीच किया है, तोड़ा है मिनिमम नेटवर्थ रिक्वायरमेंट जो रहती है, ठीक है, जो पैसा रिजर्व करके रखना होता है उसके जो है रूल्स को ब्रेक किया है, जिस वजह से जो है उसके आगे के फ्यूचर को देखते हुए, डिपॉजिटर्स को देखते हुए जो है लाइसेंस को फाइनली क्या कर दिया गया है, रद्द कर दिया गया है। ठीक, अगर हम बात करें तो इसके बाद सिर्फ और सिर्फ दो ही लोकल एरिया बैंक्स जो हैं वो ऑपरेशनल बचे हुए हैं इंडिया में। पहला coastal local area bank limited और दूसरा कृष्णा भीमा समृद्धि बैंक लिमिटेड। ये दो ही बस लोकल एरिया बैंक्स जो हैं बचे हुए हैं, बाकी सब के सब जो है क्या हो गए हैं, डिसोल्यूट हो गए हैं पूरी तरीके से। नेक्स्ट बात करें अगली न्यूज़ की तो H D F C banks ranks top among hundred B F S I firms in India. Bharat में H D F C bank सौ बी एफ एस आई फर्मों में शीर्ष स्थान पर है। तो आप जो है बात कर रहे हैं हम यहाँ पे किसकी, H D F C bank की, housing development and finance corporation की, जो 100 बी एफ एस आई फर्म्स में जिसने क्या किया है, टॉप किया है। इस न्यूज़ के बारे में और थोड़ी सी बातचीत करते हैं कि है क्या। H D F C bank ने जो ये टॉप किया है 100 बी एफ एस आई कंपनीज में, ये बी एफ एस आई क्या होता है, बैंकिंग फाइनेंशियल सर्विसेज और इंश्योरेंस कंपनीज के क्षेत्र में जो है H D F C bank ने क्या किया है, टॉप किया है। H D F C bank ने टॉप किया क्यों है, उसकी कस्टमर सर्विस की वजह से, मॉनेटरी मैनेजमेंट की वजह से, इनोवेटिव ऑफरिंग्स जो वो प्रोवाइड करता है। इसके अलावा कोरोना वायरस पैंडेमिक में भी बहुत सारे ऑफर्स प्रोवाइड किए गए थे। वो बात अलग है कि H D F C bank को आरबीआई ने जो है फिलहाल न्यू क्रेडिट कार्ड और डिजिटल प्रोडक्ट्स लॉन्च करने के लिए क्या कर दिया है, रोक दिया है। ठीक, इसके अलावा मैं बात करूं तो H D F C bank तो बैंकिंग, फाइनेंशियल और इंश्योरेंस कंपनी सर्विसेज में फर्स्ट पोजीशन पर रहा, दूसरी पोजीशन पर रहा public sector bank S B I, sorry private sector bank I C I C I bank, और तीसरी पोजीशन पर रहा कौन सा, SBI जो पब्लिक सेक्टर बैंक है। ठीक है, इसके अलावा जो और अदर बैंक्स हैं जो इंक्लूडेड रहे वो रहे येस बैंक, पीएनबी, एचएसबीसी हो गया, कोटक महिंद्रा हो गया, ड्यूश बैंक, आईडीबीआई, ये सब भी क्या रहे, शामिल रहे। लेकिन टॉप किसने किया है, एचडीएफसी बैंक ने। सेकंड पोजीशन पर आईसीआईसीआई और थर्ड पोजीशन पर कौन है, SBI है। नेक्स्ट बात करें अगली न्यूज की तरफ बढ़ रहे हैं। अच्छा, इसी में जो है कुछ और इंपॉर्टेंट कैटेगरीज भी शामिल है, इसी में कुछ और इंपॉर्टेंट कैटेगरीज भी शामिल है। ये जो बीएफएसआई अवार्ड्स दिए गए, वॉलेट और यूपीआई मतलब यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस सेगमेंट में किस किस ने टॉप किया है, तो गूगल पे फर्स्ट पर रहा, फिर फोन पे, पेटीएम, अमेजॉन पे और व्हाट्सएप। नियो बैंक सेगमेंट की अगर मैं बात करूं तो SBI का योनो है, यू ओनली नीड वंस, वो क्या रहा, टॉप पर रहा। ठीक है, नेक्स्ट अगर मैं बात करूं पेमेंट बैंक कैटेगरी की, अगर मैं बात करूं पेमेंट बैंक कैटेगरी की, तो पेमेंट बैंक कैटेगरी में जो टॉप पर रहा वो कौन सा रहा भाई, एयरटेल पेमेंट बैंक रहा। कौन सा रहा, एयरटेल पेमेंट बैंक। दूसरे बैंक की बात करें तो वो कौन सा रहा, वो रहा पेटीएम पेमेंट बैंक। और तीसरा कौन सा रहा है, तीसरा कौन सा रहा है भाई, थर्ड कौन सा रहा है, स्क्रीन पर आपको दिख रहा है जियो पेमेंट बैंक जो है वो दिख रहा है, ठीक है ना। अगर मैं बात करूं तो ये जो है मुझे एक बात बता दो कि ये नियो बैंक जो है वो क्या होते हैं, नियो बैंक एक तरीके का क्या है, ये वर्चुअल बैंक की तरह काम करता है जिसकी कोई ब्रांचेस नहीं होती हैं, ठीक है। ये जो है ऑनलाइन होता है पूरी तरीके से, ये फिजिकल लोकेशन पर जो है प्रोवाइड नहीं किया जाता और digital banking experience, mobile applications, ये सब क्या करता है, सर्विसेज प्रोवाइड करता है सिंगल प्लेटफॉर्म पर। अब मुझे एक बात बताओ, अगर हम बात करें तो बहुत सारे नियो बैंक्स आप जो है देखते हो, जैसे कि कौन-कौन से, फोन पे, गूगल पे, पेटीएम, ये सब भी क्या कहलाते हैं, नियो बैंक्स की कैटेगरी में क्या हो जाते हैं, शामिल हो जाते हैं। नेक्स्ट बात करें, अगली न्यूज की तरफ बढ़ रहे हैं। अगली न्यूज आ रही है स्क्रीन पर, vice president Venkaiah Naidu ji inaugurates book title O Mizoram authored by Mizoram governor Sreedharan Pillai. उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू जी ने मिजोरम के गवर्नर श्रीधरन पिल्लई द्वारा लिखित बुक ओ मिजोरम का उद्घाटन किया है। तो आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो वेंकैया नायडू जी को। तो जो वाइस प्रेसिडेंट हैं देश के, उन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू ओ मिजोरम नाम की जो बुक है उसका क्या किया, विमोचन किया। ये बुक लिखी किसने है, तो ध्यान रखना इस बुक को जो है लिखा किसने है, तो इस बुक को लिखा है मिजोरम के गवर्नर श्रीधरन पिल्लई जी ने इस बुक को लिखा है। लॉन्चिंग की गई है, इवेंट ऑर्गेनाइज किया गया था इंडिया इंटरनेशनल सेंटर, ध्यान रखना कहाँ पर लोकेटेड है, न्यू दिल्ली में लोकेटेड है। ओ मिजोरम जो है 125वीं बुक है जो श्रीधरन पिल्लई जी के द्वारा लिखी गई है। मतलब ये जो है बहुत सारी जो है क्या लिखते हैं, बुक्स लिखते हैं। नेक्स्ट बात करें अगले क्वेश्चन की तरफ, सॉरी अगली न्यूज की तरफ, लेकिन उससे पहले बता दूं कि थर्टी दिसंबर से अगर मैं बात करूं परसों से, तो तीन जो है इंपॉर्टेंट बैचेस हम स्टार्ट कर रहे हैं। पहला तीन से पाँच C G L C H S L, एक से तीन I B P S P O clerk और साढ़े सात से साढ़े नौ रात में I B P S P O clerk. तो बिल्कुल आप बेसिक से जो है अपनी तैयारी कर सकते हो। आप जो है mahendras डॉट ओ आर जी की वेबसाइट में जो है विजिट करके बेसिक से हमारे साथ जुड़कर अपनी प्रिपरेशन को और स्ट्रॉन्ग बना सकते हो। आप जो है जल्दी से बता दो सब लोग कमेंट बॉक्स में लिखकर कि एमसीक्यू के लिए रेडी हो, येस और नो। एमसीक्यू सेशन के लिए रेडी हो तो बहुत सारे क्वेश्चंस जो है वो कवर अप कर लिए हैं, चाहे वो स्टैटिक जीके के हो चाहे वो current affairs के हो। तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिखकर बता दो कि सब लोग रेडी हो कि नहीं, येस और नो, फटाफट जो है लिखकर बता दो। ओके, सब लोग जो है रेडी हो चुके हो। तो पहला क्वेश्चन आ रहा है स्क्रीन पर, वो ये है, the medium range M R S A M missile was successfully tested by D R D O recently, it is which type of missile. हाल ही में मध्यम दूरी की M R S A M missile का डी आर डी ओ द्वारा सफलतापूर्वक प्रशिक्षण किया गया था, यह किस प्रकार की मिसाइल है? तो आपको बताना है कि ये जो है किस प्रकार की मिसाइल है जिसे हाल ही में डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन ने बनाया था। ऑप्शन है।
एयर टू एयर है, सरफेस टू सरफेस है, सरफेस टू एयर है या फिर एयर टू सरफेस है। तो किस तरीके की ये मिसाइल है? तो बिल्कुल जो है सही आंसर आने लग गए हैं भाई, कौन सी मिसाइल है? सरफेस टू एयर है। फुल फॉर्म ही क्या है? Medium range surface to air missile, medium range surface to air missile नाम ही है। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, how much amount has been sanctioned by the World Bank for Rajasthan, Andhra Pradesh, Himachal Pradesh and Uttar Pradesh to develop safe and green national highway corridors in these states? Rajasthan, Andhra Pradesh, Himachal Pradesh और उत्तर प्रदेश के लिए विश्व बैंक द्वारा इन राज्यों में सुरक्षित और हरित राष्ट्रीय राजमार्ग गलियारों को विकसित करने के लिए कितनी राशि जो है वो मंजूर की गई है? तो वर्ल्ड बैंक ने राजस्थान, आंध्र प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश में नेशनल हाईवेज, वो भी ग्रीन हाईवेज कॉरिडोर्स जो है वो बनाने की बात की गई है कि राष्ट्रीय राजमार्ग के आसपास क्या रहे, ग्रीनरी बनी रहे। ये इसके लिए जो है कितना अमाउंट दिया गया है वर्ल्ड बैंक के द्वारा? तो बिल्कुल वर्ल्ड बैंक ने कितना अमाउंट दिया है भाई? यूएस डॉलर 500 मिलियन का। बहुत बढ़िया, सब लोग आंसर देने लग गए हैं। कितना अमाउंट दिया है? यूएस डॉलर 500 मिलियन का जो है क्या दिया है, सपोर्ट दिया है किसने? वर्ल्ड बैंक ने। नेक्स्ट जो है अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं और अगला क्वेश्चन आ रहा है स्क्रीन पर। National consumer day is observed every year on which day? राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस हर साल किस दिन मनाया जाता है? ये कंज्यूमर राइट्स डे की बात नहीं हो रही है, उपभोक्ता अधिकार दिवस की बात नहीं हो रही है। राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस जो है कब सेलिब्रेट किया जाता है? 21 दिसंबर को, 22 दिसंबर को, 23 दिसंबर को या फिर 24 दिसंबर को? तो बिल्कुल नेशनल कंज्यूमर्स डे, राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है भाई? 24 दिसंबर को सेलिब्रेट किया जाता है। कब मनाया जाता है? 24 दिसंबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। Who has been appointed as the new president of ASSOCHAM? ASSOCHAM के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? एसोचैम क्या है? Associated Chambers of Commerce and Industry in India. New president ASSOCHAM के किन्हें बनाया गया है? ऑप्शन है निरंजन हीरनंदानी, विनीत अग्रवाल, संजीव जजोतिया, बालकृष्ण गोयंका। तो आपको बताना है नए प्रेसिडेंट एसोचैम के किन्हें बनाया गया है। तो बिल्कुल किन्हें बनाया गया है? विनीत अग्रवाल जी को बनाया गया है। निरंजन हीरनंदानी जी जो है स्टेप डाउन हुए हैं और किन्हें बनाया गया है? विनीत अग्रवाल को बनाया गया है। नेक्स्ट बात करें, who has been awarded the ATP Stefan Edberg sportsmanship award 2020? किसे ATP Stefan Edberg sportsmanship award 2020 से सम्मानित किया गया है? तो एसोसिएशन ऑफ टेनिस प्रोफेशनल है, ये जो अवार्ड किसे दिया गया है 2020 का? आपके पास ऑप्शन है राफेल नडाल, रॉजर फेडरर, वेसेक पोपिसिक या फिर नोवाक जोकोविक। तो एटीपी अवार्ड जो है वो किसे जो है दिया गया है, कौन जो है इस अवार्ड से सम्मानित हुआ है? स्पोर्ट्समैनशिप अवार्ड 2020 एटीपी स्टीफन एडबर्ग। बिल्कुल सही आंसर आने लग गए भाई, किसे दिया गया है? राफेल नडाल को इस अवार्ड से क्या किया गया है? नवाजा गया है।
किसे दिया गया है? राफेल नडाल को दिया गया है। अब जल्दी से मुझे कमेंट बॉक्स में ये लिखकर बता दो कि राफेल नडाल जो है वो किस कंट्री से बिलोंग करते हैं। राफेल नडाल जिन्हें राफा के नाम से भी जाना जाता है, राफेल नडाल जो है किस कंट्री से बिलोंग करते हैं? तो बिल्कुल कौन से जो है प्रोफेशनल टेनिस प्लेयर है, कहाँ के भाई? स्पैनिश है। कहाँ से बिलोंग करते हैं? स्पेन से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। DRDO has partnered with which country for the development of MRSAM missile? MRSAM missile के विकास के लिए डीआरडीओ ने किस देश के साथ साझेदारी की है? तो medium range surface to air missile जो डीआरडीओ ने लॉन्च की है, इसके लिए डीआरडीओ ने किस कंट्री के साथ जो है पार्टनरशिप करके इस मिसाइल को बनाया है? तो बिल्कुल वो कौन सी कंट्री है जिसके साथ पार्टनरशिप की गई है और वो कौन सी कंट्री है भाई? इसराइल के साथ पार्टनरशिप करके इसे बनाया गया है। नेक्स्ट बात करें अगले क्वेश्चन की। The basic countries is a block of how many industrialised countries? Basic देश कितने औद्योगिक देशों का एक समूह है? तो जैसे जी सेवन होता है, जी ट्वेंटी होता है, ब्रिक्स होता है, वैसे ही कौन सी कंट्रीज का समूह है? बेसिक कंट्रीज का भी एक समूह है जो इंडस्ट्रियलाइज्ड कंट्री है, औद्योगिक देश है। कितने कंट्रीज का ये समूह है पूछा जा रहा है। बेसिक कंट्रीज में तीन कंट्रीज हैं, चार है, पांच है कि सात है? तो बिल्कुल कितनी कंट्रीज हैं? चार है। कौन कौन सी भाई? Brazil, South Africa, India, China. Brazil, South Africa, India, China. Brazil, South Africa, India, China. तो देखो ब्रिक्स वाली कंट्री ही है, बस कौन सी नहीं है? रशिया नहीं है, ठीक है। तो बेसिक कंट्रीज में चार कंट्रीज शामिल हैं आपकी। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर, और क्वेश्चन है next, listening, learning and leading is a book based on which of these ministers? श्रवण, सीखना और अग्रणी रहना किस मंत्री पर आधारित एक पुस्तक है? इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, जल्दी से आंसर बता दो भाई। लिसनिंग, लर्निंग, लीडिंग जो है ये किस जो है मिनिस्टर की लाइफ पर बेस्ड एक बुक है? Listening, learning and leading book जो है किस पर आधारित पुस्तक है? ऑप्शन है आपके पास नरेंद्र मोदी जी की लाइफ पर है, रामनाथ कोविंद जी, वेंकैया नायडू जी या फिर सुषमा स्वराज जी। जल्दी से बता दो भाई किसकी लाइफ पर जो है ये बुक है, लिसनिंग, लर्निंग एंड लीडिंग। बिल्कुल किसकी लाइफ पर बेस्ड है ये बुक? वेंकैया नायडू जी की लाइफ पर जो है ये बेस्ड है। किसकी लाइफ पर बेस्ड है? वेंकैया नायडू जी की लाइफ पर जो है ये बेस्ड है बुक। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर। Exercise Konkan is the annual bilateral maritime exercise between Indian Navy and the navy of which country? को कोंकण नाम का जो है युद्ध अभ्यास भारतीय नौसेना और किस देश के बीच में एक वार्षिक द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास है? तो कोंकण नाम की डिफेंस एक्सरसाइज आपको बताना है इंडियन नेवी और किस कंट्री के नेवी के बीच में जो है वो कंडक्ट की जाती है। ऑप्शन है यूके, श्रीलंका, बांग्लादेश की थाईलैंड। तो बिल्कुल कोंकण नाम का युद्ध अभ्यास किसके साथ करती है इंडिया? यूके के साथ, यूनाइटेड किंगडम के साथ करती है। Next question, Gogabeel lake is located in which state of India? Gogabeel झील भारत के किस राज्य में स्थित है आपको बताना है। गोगाबिल झील जो है वो भारत के किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन है उत्तराखंड, हरियाणा, असम या फिर बिहार। तो न्यूज में बनी रहती है गोगाबिल झील भी, गोगाबिल लेक भी, और ये जो है किस इंडियन स्टेट में लोकेटेड है? तो कहाँ पर लोकेटेड है भाई? बिहार में लोकेटेड है। कहाँ पर लोकेटेड है? बिहार में लोकेटेड है। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, where is Rani Jhansi marine national park situated? Rani Jhansi marine national park राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो रानी झांसी मरीन नेशनल पार्क राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है आपको बताना है। ऑप्शन है अंडमान एंड निकोबार, हरियाणा, कर्नाटका या फिर सिक्किम। तो रानी झांसी नेशनल पार्क जो है वो कहाँ पर सिचुएटेड है, जल्दी से बता दो कमेंट बॉक्स में लिखकर। आराम से पढ़ लो ऑप्शन, आराम से पढ़ लो ऑप्शन। रानी झांसी नेशनल पार्क जो है राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है, कहाँ पर लोकेटेड है, <clears throat> जल्दी से बता दो भाई कहाँ पर लोकेटेड है। तो बिल्कुल कहाँ पर लोकेटेड है? अंडमान एंड निकोबार आइलैंड में। कहाँ पर लोकेटेड है? अंडमान एंड निकोबार आइलैंड में। अगर मैं बात करूं अंडमान एंड निकोबार आइलैंड को भी कब बनाया गया था? 1 नवंबर को बनाया गया था 1956 में। अंडमान एंड निकोबार आइलैंड की कैपिटल बता दो जल्दी से। कैपिटल क्या है भाई अंडमान एंड निकोबार आइलैंड की? पोर्ट ब्लेयर है। कैपिटल क्या है? पोर्ट ब्लेयर है। लेफ्टिनेंट गवर्नर की बात करें देवेंद्र जोशी जी हैं। और अगर हम बात करें किसके बारे में, अंडमान एंड निकोबार के बारे में, अंडमान एंड निकोबार के बारे में, तो याद रखना कि जो है Rani Jhansi national park located है कहां पर? अंडमान एंड निकोबार आइलैंड में। इसके अलावा बहुत सारे इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क्स भी लोकेटेड है कहां पर? अंडमान एंड निकोबार आइलैंड में। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर, the red ink awards are related to which field? Red ink awards किस क्षेत्र से संबंधित है? तो रेड इंक अवार्ड आपको बताना है ये किस फील्ड से रिलेटेड है। ऑप्शन है मेडिसिन से, science and technology, film and television या फिर जर्नलिज्म। रेड इंक अवार्ड जो है किस से संबंधित है, किस फील्ड से संबंधित है? तो बिल्कुल किससे रिलेटेड है भाई, नाम से समझ में आ रहा होगा रेड इंक अवार्ड किससे रिलेटेड है, जर्नलिज्म से रिलेटेड है। Next question, where is the headquarter of International Organisation for Standardisation located? अंतर्राष्ट्रीय मानकीकरण संगठन आईएसओ का मुख्यालय जो है वो कहां पर स्थित है आपको बताना है। ठीक है, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर स्टैंडर्डाइजेशन, अंतर्राष्ट्रीय मानकीकरण, ठीक है, आईएसओ मार्क्ड प्रोडक्ट रहते हैं, आपने देखा होगा, इसका मुख्यालय कहां पर स्थित है? ऑप्शन है न्यूयॉर्क, ब्रुसेल्स, जेनेवा या फिर रोम। तो आईएसओ का हेडक्वार्टर जो है कहां पर लोकेटेड है? बिल्कुल जेनेवा स्विट्जरलैंड में लोकेटेड है। कहां पर लोकेटेड है? जेनेवा स्विट्जरलैंड में लोकेटेड है। Next question, which of the given airports is not located in Gujarat? दिए गए हवाई अड्डों में से कौन सा गुजरात में स्थित नहीं है? ठीक है, इनमें से कौन सा एयरपोर्ट जो है वो गुजरात में लोकेटेड नहीं है? ऑप्शन है पोरबंदर, भावनगर, मुंगेर या फिर कांडला।
इनमें से कौन सा एयरपोर्ट जो है वो गुजरात में लोकेटेड नहीं है पूछा है, कौन सा है वो नहीं पूछा गया है, कौन सा नहीं है ये पूछा गया है। तो बिल्कुल जो है भाई आंसर आने लग गए हैं। और कौन सा एयरपोर्ट जो है वो लोकेटेड नहीं है और इनमें से कौन सा नहीं है वो है मुंगेर एयरपोर्ट। अगर मैं बात करूं मुंगेर की तो कमेंट बॉक्स में लिखकर बता दो कि फिर मुंगेर एयरपोर्ट जो है ये कहाँ पर लोकेटेड होगा। जल्दी से जो है कमेंट बॉक्स में लिखकर बता दो कि फिर जो है ये मुंगेर एयरपोर्ट कहाँ पर लोकेटेड होगा जब ये गुजरात में लोकेटेड नहीं है। तो कहाँ पर लोकेटेड है भाई? बिहार में लोकेटेड है। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, who is the author of the book India wins freedom? India wins freedom के लेखक कौन है? तो एक पुस्तक है इंडिया विंस फ्रीडम, इसके ऑथर पूछे गए हैं। ऑप्शन है खान अब्दुल गफ्फार खान, चेतन भगत, अमृता साहू या फिर मौलाना आजाद। तो इंडिया विंस फ्रीडम ये जो बुक है इसके ऑथर कौन है? मौलाना आजाद जी हैं। कौन है? मौलाना आजाद जी हैं। ठीक है, अब्दुल कलाम आजाद जी नहीं है, मौलाना आजाद जी हैं। नेक्स्ट बात करें अगले क्वेश्चन की, the Fatorda officially known as the Jawaharlal Nehru Stadium is in which state? The Fatorda आधिकारिक तौर पर जिसे जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम के नाम से जाना जाता है किस राज्य में स्थित है? तो जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम जो है उसे फतोर्दा भी कहा जाता है, ये किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन है आपके पास गोवा, आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़ या फिर पंजाब। तो बिल्कुल कहाँ पर लोकेटेड है? गोवा में लोकेटेड है। कहाँ पर लोकेटेड है? गोवा में लोकेटेड है। Next question, Which city's Amar Singh College Conservation Project has been recognized with the 2020 UNESCO Asia Pacific Awards for Cultural Heritage Conservation? किस शहर के अमर सिंह कॉलेज संरक्षण परियोजना को सांस्कृतिक विरासत संरक्षण के लिए 2020 यूनेस्को एशिया प्रशांत पुरस्कार से मान्यता दी गई है? तो आपको बताना है कि किस शहर के अमर सिंह कॉलेज को जो है सांस्कृतिक विरासत संरक्षण के लिए यूनेस्को एशिया प्रशांत पुरस्कार से जो है सम्मानित किया गया है। सबसे ज्यादा जो है कंजर्वेशन किया गया है इसका। अमर सिंह कॉलेज जो है वो कहाँ पर लोकेटेड है? तो बिल्कुल ये कहाँ पर लोकेटेड है? श्रीनगर में लोकेटेड है, ध्यान रखना। कहाँ पर लोकेटेड है? श्रीनगर में लोकेटेड है, ध्यान रखना। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा बहुत। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। Who is the author of a new book the light of Asia, the poem that defined the Buddha, which will uncover the story of the Light of Asia poem? The Light of Asia, the Light of Asia the poem that defined the Buddha नामक एक पुस्तक के लेखक कौन है जो द लाइट ऑफ एशिया कविता की कहानी को उजागर करेगा? तो आपको ऑथर बताना है उस बुक के जिस बुक का नाम है the poem that defined Buddha the light of Asia. Option है आनंद शर्मा, शशि थरूर, जयराम रमेश, नंदन नीलेकानी या फिर सागरिका घोष। तो इस पुस्तक के लेखक कौन है? The light of Asia the poem that defined the Buddha. तो बिल्कुल कौन है वो? जयराम रमेश जी हैं। कौन है? जयराम रमेश जी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। Who is the author of the book Oh Mizoram virtually released by M Venkaiah Naidu ji? M Venkaiah Naidu ji द्वारा जारी पुस्तक ओह मिजोरम के लेखक कौन है? आपको क्या बताना है कि ऑथर कौन है। ऑप्शन है जोरामथंगा, सर्बानंद सोनोवाल, जगदीश मुखी, पी एस श्रीधरन पिल्लई या फिर विश्वभूषण हरिचंदन।
ओ मिजोरम बुक के ऑथर कौन है? तो बिल्कुल जो है सही आंसर आने लग गए भाई कमेंट बॉक्स में। ओ मिजोरम बुक के ऑथर कौन है? तो बिल्कुल ओ मिजोरम बुक के ऑथर कौन है भाई? कौन है? पी एस श्रीधरन पिल्लई जी। कौन है? पी एस श्रीधरन पिल्लई जी, जो मिजोरम के क्या, मिजोरम के क्या अगर मैं बात करूं जल्दी से लिखकर बता दो, ओ पी एस श्रीधरन पिल्लई जी जो है क्या है, किस पोस्ट पर जो है उन्हें कौन सी पोस्ट मिली हुई है। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर, what is the currency of Israel? आपको इसराइल की मुद्रा बतानी है, ठीक है, आपको इसराइल की क्या बतानी है? करेंसी। ऑप्शन है ज़्लॉटी, तोमन, रूबल, न्यू शेकेल या फिर क्रोन। आपको बताना है इसराइल की करेंसी, ठीक है, इसराइल की करेंसी बतानी है और कैपिटल तो लिखकर बताओगे बताओगे कमेंट बॉक्स में। और इसराइल की करेंसी क्या है? बिल्कुल न्यू शेकेल है। अब मुझे एक बात बताओ, इसराइल की कैपिटल तो लिखकर बताओ कमेंट बॉक्स में, इसके अलावा एक चीज और बताओ, तोमन जो है किसकी नई करेंसी है, किस कंट्री की नई करेंसी बनी थी, ठीक है, किस कंट्री की नई करेंसी बनी थी? उसने जो इन्फ्लेशन की वजह से अपनी पुरानी करेंसी हटा दी थी, त्याग दी थी, और तोमन उसकी नई करेंसी बनी थी किस कंट्री की? तो इसराइल की करेंसी क्या है? न्यू शेकेल है। नेक्स्ट बात करें अगले क्वेश्चन की, which of the following organisation regulates working and operations of NBFCs? निम्नलिखित में से कौन सा संगठन गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनी एनबीएफसी के काम और संचालन को नियंत्रित करता है? तो आपको बताना है कि नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज, आपको क्या बताना है भाई, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज जो है उसके कार्य को पूरी तरीके से कौन रेगुलेट करता है? ऑप्शन है आपके पास आरबीआई, सेबी, आईआरडीआई या फिर सिडबी। तो नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज जो है उसके कार्य को पूरी तरीके से कौन रेगुलेट करता है? तो एनबीएफसी के कार्य को कौन रेगुलेट करता है भाई, इसे भी कौन कंट्रोल करता है? आरबीआई ही कंट्रोल करता है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ही क्या करता है, एनबीएफसी को भी कंट्रोल करता है, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज को भी। अच्छा, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज और किसी बैंक में क्या डिफरेंस होता है, तो ध्यान रखना, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज जो होती हैं वो कंपनीज एक्ट में रजिस्टर्ड होती हैं। बैंक है तो कौन से एक्ट में रजिस्टर्ड होता है? बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 में, ठीक। इसके अलावा नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज जो है वहाँ डिपॉजिट एक्सेप्ट नहीं होता, हम जो है खाते नहीं खोल सकते। बैंक में हम क्या कर सकते हैं, खाते खोल सकते हैं। एनबीएफसी जैसे Magma finance, Muthoot finance, Shriram finance, ये सब शामिल हो गई। इसके अलावा लेकिन एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कौन सा, non banking financial company ATM open कर सकती है, जिन एटीएम को किस तौर पर जाना जाता है भाई, डब्ल्यूएलए। और ये कौन से एटीएम होते हैं, व्हाइट लेबल एटीएम होते हैं। कौन से एटीएम होते हैं, व्हाइट लेबल एटीएम। तो non banking financial company ATM open कर सकती है, जिन एटीएम को किस तौर पर जाना जाता है, व्हाइट लेबल एटीएम के तौर पर जाना जाता है, ये बात ध्यान रखना। अभी तक जितने भी कैंडिडेट्स हमारे साथ जुड़े हुए हैं, अगर टेलीग्राम से कनेक्टेड नहीं है तो बिल्कुल आप सिलेक्शन विद चांदनी या फिर जीए Mahendras लाइव टेलीग्राम पे सर्च करके हमारे साथ कनेक्ट हो सकते हो। सारे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, पीडीएफ नोट्स आपको यहीं पर मिल जाएंगे, ठीक है। तो बिल्कुल जो है आप टेलीग्राम से कनेक्ट होना ना भूलें। आज के सेशन को यहीं पे एंड करते हैं। जितने भी कैंडिडेट्स, एस्पायरेंट्स और मेरे प्यारे साथी जुड़े हुए थे, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। भाई जाते जाते सेशन को क्या करते जाइएगा, लाइक करते जाइएगा।
अब मिलेंगे जो है, अब मिलेंगे रात में 12 बजे हमारे जो है 12 मिनट में 12 क्वेश्चंस के साथ। तो बिल्कुल अगर मैं बात करूँ तो एडिटोरियल सेशन लगा हुआ होगा 7:30 से, तो जुड़ जाइएगा। तब तक के लिए अपने और अपने परिवार का खूब ध्यान रखिएगा, सुरक्षित रहिएगा, बढ़िया से खुशी-खुशी पढ़ाई करते रहिएगा और best wishes for your upcoming examination. बिल्कुल माइंड को टेंशन फ्री रखिएगा, आप बेस्ट हो और आप जो है हर चीज़ हासिल कर सकते हो, ये ध्यान रखना। Thank you very much to all of you, have a very nice day to all of you. Bye bye guys, take care, जय हिंद।